तेजस्वी यादव ने भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को ज़बरदस्त तौर पे ललकारा है। एक तरह से तेजस्वी यादव ने भारतीय जनता पार्टी और अपनी पार्टी के बीच में एक ऐसी लकीर खींच दी है जिससे अब यह तय हो गया है कि तेजस्वी ने यह तय कर लिया है कि वह मुरेठा बांध करके भारतीय जनता पार्टी से लड़ने पे आमादा हैं। उन्होंने साफ साफ ट्वीट करते हुए लिखा है कि सुनो संघियों, तुम्हारे पास धन बल है तो हमारे पास जन बल है। तेजस्वी ने यहां तक ललकारते हुए कहा है कि हम फर्जी इंटायर पॉलिटिकल साइंस वाले लोग नहीं हैं, बल्कि हम रियल पब्लिक साइंस वाले समाजवादी हैं। तेजस्वी यहीं नहीं रुके हैं, उन्होंने साफ साफ कहा है तुम्हारे झूठ और राजनीतिक मुकदमों से लड़ने के लिए हमारे पास जिगर भी है, जमीर भी है और पॉलिटिकल जमीन भी है। तेजस्वी का यह एक बयान जो है तेजस्वी को पूरी, पूरी तेजस्वी की पूरी सियासत को परिभाषित कर रहा है। आप अगर तेजस्वी यादव के ट्विटर हैंडल पे जाएंगे तो 2017 का एक ट्वीट उन्होंने जो लिखा है वो आ, आज भी पिन टॉप के तौर पर है। उन्होंने लिखा है कि अगर लालू जी ने भारतीय जनता पार्टी से समझौता कर लिया होता तो वह आज हरिश्चंद्र बन गए होते। भारतीय राजनीति में भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देने का साहसिक बयान तेजस्वी यादव का है, जो एक तरह से इतिहास में दर्ज होगा और इससे स्पष्ट होगा कि तेजस्वी यादव ने यह तय कर रखा है कि जीवन भर जो उनकी समाजवादी राजनीति है वो भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयं संघ के झूठ, फरेब और फर्जी राष्ट्रवाद के खिलाफ लड़ी जाने वाली उनकी लड़ाई होगी। ध्यान रखने की बात यह है कि तेजस्वी यादव का यह ट्वीट तीन दिनों के बाद आया है, जब उनके ऊपर, उनके परिवार के ऊपर, उनकी बहनों पे और यहाँ तक कि राबड़ी देवी और लालू प्रसाद यादव के खिलाफ कथित लैंड फॉर जॉब स्कीम में बार बार छापेमारी और उनसे प्रश्न पूछे जाने के बाद के बाद यह बयान आया है। तेजस्वी यादव ने इस बयान से यह साफ स्पष्ट कर दिया है कि उनकी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी से है, उनके फरेब से है, उनके झूठ से है और फर्जी मुकदमों से है, जिससे वो राजनीतिक रूप से अपने राजनीतिक विरोधियों को धमकाने, डराने की कोशिश करते हैं। आपको याद होगा कि पिछले दिनों पिछले दिनों ईडी ने तेजस्वी यादव को एक समन जारी किया था और उसके जवाब में तेजस्वी यादव ने मोहलत मांगी थी, क्योंकि उसके एक दिन पहले ही तेजस्वी यादव के परिवार के ऊपर सीबीआई का रेड पड़ा था और जिसमें उनकी पत्नी भी थी। लगातार उनसे किए गए थे, परेशान किया गया था और गर्भवती राजश्री को बेहो, बेहोश होने की नौबत भी आ गई थी। दरअसल तेजस्वी यादव और उनके परिवार के ऊपर जो ये छापेमारी की जा रही है, इसकी कहानी काफ़ी पुरानी है। लगभग चौदह साल पहले जब लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री थे तो उनके ऊपर ये आरोप लगाया गया था कि वो रेल मंत्री रहते हुए उन्होंने लैंड फॉर जॉब का स्कैम किया था, यानी कि ज़मीन के बदले में नौकरी देने का का, का घोटाला किया था। हालांकि इस बात की हकीकत यह है कि इस मामले में सीबीआई ने दो बार पहले भी इस केस को खोला और जब साक्ष्य नहीं मिले तो उसे बंद कर दिया गया।
फिर ये तीसरी बार इसे खोला गया है। पिछले दिनों खुद जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने ये बात कही थी और उन्होंने कहा था कि ये किस तरह का मामला है कि जब जी में आता है तब खोल दिया जाता है। सीबीआई को सबूत नहीं मिले थे और उसी सबूत न मिलने के बाद उसने इस मामले को क्लोज कर दिया था। लेकिन मोदी सरकार को ये एहसास हो गया कि जैसे ही अगस्त 2022 में भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल करके राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड ने सरकार बना ली, तो इसकी पीड़ा और इसका दर्द भारतीय जनता पार्टी को इस तरह से सता रहा है कि वो ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स जैसे महकमे को अपनी विरोधी नेताओं के खिलाफ लगाने में जरा भी नहीं हिचकती। क्यों तेजस्वी जिनके ऊपर इस तरह की छापेमारी हो रही है, उन्होंने इसका जवाब जिस धारदार तरीके से दिया है और जिस आक्रामकता से उन्होंने अपनी बात रखी है, इससे स्पष्ट होता है कि तेजस्वी यादव को ये एहसास है कि वह किसी भी घोटाले के हिस्सेदार नहीं है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसी भी तरह से उनको परेशान करना चाहती है, क्योंकि क्योंकि बिहार में सत्ता से बेदखल कर दिए जाने के बाद भारतीय जनता पार्टी को पहली बार एहसास हुआ है 2014 के बाद कि उसे कोई चुनौती दे सकता है। हालांकि इस तरह की कई कई मिसालें हैं जिससे ये साफ-साफ दिखता है कि भारतीय जनता पार्टी ने कई विपक्षी नेताओं को घुटने पे ला दिया है। और इतना ही नहीं, कई राज्यों में उसने सत्ता भी इसी बदौलत हासिल की है। आपको अभी ताज़ा उदाहरण महाराष्ट्र का दिया जा सकता है, जहां पे शिवसेना ने भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बाहर किया था उद्धव ठाक उद्धव ठाकरे ने, और उद्धव ठाकरे ने वहां पे सरकार बनाई थी महाराष्ट्र में। लेकिन भारतीय जनता पार्टी एकनाथ शिंदे गुट को अलग करा करके उनके विधायकों को किडनैप करके असम के गुवाहाटी ले जाती है, वहां पे हफ्तों रखती है और उसके बाद से नई सरकार बनाई जाती है। तो धन बल की जो ताकत है, ये भारतीय जनता पार्टी पे इल्ज़ाम लगता रहा है कि वह धन बल की ताकत से और लोगों को डरा करके सत्ता से बेदखली का खेल भी खेलती है। लेकिन जब बात बिहार की आती है तो वही सत्ता, वही भारतीय जनता पार्टी को मुंह की खानी पड़ती है। इसी का दर्द भारतीय जनता पार्टी को सता रहा है और यही वजह है कि तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार, ललन सिंह जैसे तमाम लोग एक स्वर में ये कह रहे हैं कि उन्हें भारतीय जनता पार्टी से लड़ना है, उनसे डरना नहीं है। और इसी संदर्भ में याद कीजिए कि लालू प्रसाद यादव ने एक ट्वीट किया था कुछ दिन पहले और जिसमें यह लिखा था कि मेरी लड़ाई ही वैचारिक लड़ाई है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, राष्ट्रीय स्वयंसेवक के खिलाफ, सेवक संघ के खिलाफ। हम झुकने वाले नहीं हैं, ना हमारी पार्टी झुकने वाली है, ना पार्टी के नेता कोई झुकने वाले हैं। और इसी सिलसिले में नीतीश कुमार का जो बयान है वो भी काफ़ी अहम है, ये जानना चाहिए। नीतीश कुमार से जब इस संदर्भ में पूछा गया तो उन्होंने साफ-साफ कहा कि आप देख लीजिए कि 2017 में जब हम लोग भारतीय जनता पार्टी को छोड़ करके साथ आए थे तब भी लालू परिवार के ऊपर छापेमारी हुई थी और जब हम वापस भारतीय जनता पार्टी में चले आए तो फिर छापेमारी बंद हो गई। लेकिन जैसे ही 2022 में हम लोगों ने फिर से सरकार बनाई तो भारतीय जनता पार्टी के दबाव में ईडी, सीबीआई जैसी एजेंसियां लालू परिवार पे परिवार पे छापामारी कर रही हैं। इस संदर्भ में पिछले दिनों कांग्रेस के नेता पवन खेड़ा ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण बयान दिया। उन्होंने कहा कि आपके यहाँ जो भी लोग आते हैं, जिनके यहाँ छापेमारी होती है, उन्होंने नाम गिनाया कि हेमंता बिस्वा शर्मा जो असम के मुख्यमंत्री हैं उनका और भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, उनके घर पे जब वो कांग्रेस थे तो उनके यहाँ शारदा घोटाले में छापेमारी हुई थी, उनको सीबीआई ने समन जारी किया था, नोटिस जारी किया था, लेकिन वह डर गए और भारतीय जनता पार्टी में चले गए, तो फिर वो पाक साफ हो गए। इसी तरह मुकुल शर्मा जो तृणमूल कांग्रेस के नेता हैं, उन्हें भी सीबीआई का डर दिखाया गया और इस डर से उन, उन्हें डर की वजह से वो कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस से भारतीय जनता पार्टी में चले गए। यह अलग बात है कि फिर वो वहां से वापस चले गए। इसी तरह का एक और उदाहरण आपको देखिए मनीष सिसोदिया का। मनीष सिसोदिया दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं, उनको जो है सो सीबीआई ने अरेस्ट किया, अंदर किया और ईडी का भी जाल उनके खिलाफ बिछा दिया गया है। तो मनीष सिसोदिया ने पिछले दिनों यह रहस्य उद्घाटन किया था और यह कहा था कि भारतीय जनता पार्टी ये चाहती है, उसने हमको ऑफर दिया है कि अगर आप भारतीय जनता पार्टी में आ जाते हैं और अपने विधायकों को तोड़ करके लाते हैं तो हम आपको मुख्यमंत्री भी बना सकते हैं। तो इस तरह से जो पॉलिटिकल गेम है भारतीय जनता पार्टी का, इसके खिलाफ जिस साहसिक तौर पे तेजस्वी यादव ने बातचीत की है और उस पर उन भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पे हमला किया है, उससे अब ये तय है कि तेजस्वी यादव ये तय कर चुके हैं कि नतीजा कुछ भी हो लेकिन लड़ाई लड़नी है तो डट के लड़नी है।